आज की कहानी है मूर्खा, इसकी कहानी कार हैं पांडे बेचन सर्मा उग्र अम्मा का नाम गुलाबो, मुए देखो तो छुआरा आकिरती धनुस की तरह है, अबस्ता 85-85 वर्स अम्मा का खासा परिबार, बेटे तीन, राम काम और दाम जिनके लगु नाम, पूर नाम रामेस्वर, कामेस्वर और दामोदर, रामेस्वर कांग्रेसी, कामेस्वर कम्योनिस्ट तथा दामोदर, हिंदू सभाई, मगर कहानी या राजनितिक दुर्भावना प्रदान नहीं, सामाजिक भावना प्रदान है घर में एक गाय को लेकर काफी कलाए उस गाय को कामेस्वर या कम्यूनिश्ट लड़के ने बारा साल पहले तीस रुपई में खरीदा था दस साल उसने बरावर सारे परिवार को तीन सेर रोजाना से लेकर आठ सेर रोजाना तक दूद पिलाया उसके छे बचडे छोटी उम्र मैं ही कुल मिलाकर धाईस रुपई में बेज दिये गए और चार बचियां डेड़ सो में पर अब उस गाय में कोई तत्व नहीं ठटरी मात रहे गई है बड़ापे से काली कीचमाई आखें किसी को भी अब उससे कोई उम्मीद नहीं सबको अब वायद दोर की कुसोबा और गंदगी फैलाने बाली मालूम पड़ती है केबल गुलाबो अम्मा उस गाय की पक्च पातनी और प्रचन ड्रक्षक बिना उनके प्राण निकले क्या मजाल जो कोई गो माता को घर के बहर निकाल सके जवानी में दूद किसी ने पिया हो पर बड़ापे में गाय के लिए अपना खून पानी करने बाली हैं तो गुलाबो अम्मा गुलाबो अम्मा 85-85 बरस की बाई में जैसी बुड़ी बैसी ही ओए गाय 15 बरस की अबस्ताव में इसे बैंचने अम्मा कम्योनिस्ट ने पूछा इसे खरी देगा कौन या ना तो अप फलेगी ना दूद देगी अम्मा ने बैंचने की याचना को अनुस्साथ किया पर कम्योनिस्ट अर्थ 85 योग का प्राणी कसाई इसे हसी खुसी से 25-30 रुपाई में ले लेगा अम्मा कांग्रेसी बेटा रामे स्वर या राम ने एक दिन सुनाया अम्मा जमाना महगाई का है और इस गाय पर रुपिया सबा रुपिया रोच खर्चा पड़ जाता है इसे पिंजरा पूल पठा दे तो कोई आपत्ती है तुम्हें बहां यहां से अधिक सुखी रहेगी जमाना महगाई का है तो मुझे भी किसी पिंजरा पूल में भरती करा दे दूद पिया हमारे परिवार ने सेवा करे पिंजरा पूल यह भी कोई इनसाफ है इस पर एक रुपिया रोज परिवार नहीं खर्च कर सकता तो मैं आदा पेट खाऊंगी और मेरे पेट का आदा याय मदे करते करते हार गया पर उस दिन के बाद गुलावो अम्मा ने कभी दोनों जून जम कर खाया नहीं हिंदू सभाई यानी छोटा लड़का दामुदर सबसे चगड निकला उसने तै किया गुलावो अम्मा के सो जाने पर आदी रात को गाय नगर की सीमा के बाहर हांक आन उसने अम्मा अंजान को तो धोके में रखा पर एन बक्त पर वाय गाय गुवा उसके बद इरादे को जान ताड गई और बंदन में हाथ लगाते ही बौं बौं कर गुवा गुलावो अम्मा को पुकारने लगी अम्मा भी उसकी पुकार सुनते ही गाय के ठान पर क्यूं र रहा है अम्मा खीज भरे स्वर में हिंदू सभाई लड़के ने कहा इसके मारे सारे घर में गंदगी जिधर देखो गोबर ही गोबर सीधे से तुम इसे कभी न निकालोगी सो मैंने सोचा रातो रात सहर हांक आऊं किसके भागे की सारे घर में गोबर ही गोबर नजर आए मैं आज अंतिम बार कहे देती हूँ गाय घर्प से बाहर निकली और दाना पानी छोड मैंने प्राण देने का निश्चाय किया मेरी जिन्दगी मैं ऐसी बेनसापी नहीं हो सकती कि जिसने हमारे लिए सारी जिन्दगी खून का पानी बनाया नहीं दूद उस मूख पसी को बड़ापे में घर से बाहर निकल दिया जाए यह भी परवार का प्राणी है कालकती से बैसे ही कमजूर बनी जैसे की मैं गुलाबो अम्मा के आरे इंसाप के रौप से थरा कर दामो दर चोरी की तरह चुपके जरा तरक गया तब अम्मा ने गाय की तरफ करोड़ दिश्ट पहले अम्मा ने छिलड कंबल उठाया फिर कुछ सोचकर रुकी जिसने अपने बच्चों का पेट काट कर मेरे बच्चों को दूद पिलाया उसे छिलड नहीं अच्छा कंबल ही ओड़ना सनातन धर्म है कम से कम जब तक मैं जिन्दा हूँ मेरे बाद चाहे जो भी हो गय को उत्तम कंबल ओड़ा स्वयम छिलल ओड़े सोने की कोठरी की ओर लोटती हुई पीछे मुढकर गुलावो अम्मा ने यह ताडने की चेश्टा की कि आप तो वाय काप नहीं रही है गय ने भी बिचित्र और मूख अपनत्प से अम्मा की तरब देखा अम्मा की आखों में करड़ा थी गंगा की तरह है गव की आखों में किर्तग्या थी मुक्ती की तरह है